दोस्तो जब से YouTube Shorts monetize हुआ है तब से लोगों का यही सवाल है कि कितने views पर कितने रूपे मिलते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि YouTube Shorts पर अगर आपके 1000 व्यू आ रहे हैं ना फिर 5000 व्यू आ रहे हैं तो आप कितने रूपे कमा सकते हो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में तो इस वीडियो को पूरा देखना दोस्तो अब ने आपको Shorts की पूरी कहानी बता देता हूं अर्निंग से रिलेटेड दोस्तो हो क्या रहा है कि मान लो कि आपके 1 मिलियन व्यू पर अगर आपकी बड़ी वीडियो थी तो आप आराम से 1 मिलियन व्यू पर लग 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 30-40,000 रुपे कमा लेते थे पर मेरी एक Short Video वाइरल होई और उस पर 1 मिलियन व्यू आए अब मानोगे नहीं दोस्तो 1 मिलियन व्यू का मात्र मुझे 5 डॉलर मिला है 5 डॉलर मतलब कि दोस्तो YouTube Shorts पर कमाई ना के बराबर है बहुत कम पैसे मिलते हैं 1 मिलियन, 2 मिलियन, 3 मिलियन व्यू पर पर अगर आपके इतने व्यू बड़ी वीडियो पर आज जाते हैं तो आप लाख हो रुपे कमा सकते हो तो इससे ये साफ हो जाता है कि YouTube Shorts पर कमाई कम है अगर आपको पैसे कमाने तो आपको बड़ी वीडियो ही बनानी पड़ेगी Shorts पर इतने एड नहीं चलते हैं तो उमीद है दोस्तो आपको सब कुछ पता लग गया होगा अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना और इसी तरह का मज़िदार कॉंटेंट देखने के लिए चैनल को सब्काइब करकर बैल आइकन पर जरूर क्लिक करना तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी किसी इंट्रेस्टिंग वीडियो में यूट्यूब टिप्स के साथ अगर चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना है तो मिलते हैं के लिए वीडियो में तब ते के लिए गुड़ बाई